कि देखे फ्रेंड्स आज हम आपके सामने फिर से आए हैं एम्टीएस कि एससी एम्टीएस 2019 जो है इसकी कट ओफ क्या रहेगी जैसा कि आप सब को पता है कि दस हजार प्लस पोस्ट हैं और ओल ओवर इंडिया है किसी भी राज्य में आपको जो मिल सकती है अगर आप इसकी कट ओफ क्लियर करेंगे तो इसके अंदर जो फॉर्म फिलप हुए थे फॉर्म फिलप जो हुए थे वह हुए थे लगबग लगबग 38 लाग क्या स्पास हुए थे और जो पेपर देने गए थे वंदे जो एंडिडेट अपियर हुए थे वह लगबग 19 लाग क्या स्पास यानि के 50 परसेंट 50 परसेंट जो बच्चे थे वह ही जा पाए थे या किसी वज़े से कहे थे एससी एमटीस का विपड़ देने अब कुछ लोग कह रहे हैं बहुत सारी लोग कह रहे हैं कि दो अगस्त से इनके पेपर स्टार्ट थे दो अगस्त थे और जो चले थे लगबग लगबग 19 या 22 अगस्त तक गए थे और चले लोग कह रहे हैं कि असी जाएगी यू आर कि असी असी माक्स जाएगा सो में से सो माक्स का ये टोटल पेपर था टोटल माक्स इसके अंदर सो थे सो माक्स अब आप खुद समझदान है कि अगर इसके अंदर दो पेपर है टायर टू है पहले टायर फर्स्ट है पहले टायर फिर टायर सेकिंड है जो डेस क्रिप्टिव होगा अब खुछ रमज़े अगर फर्स्ट पेपर की जो कट ओफ है वह असी चली जाएगी यानि का स 80% हो गया सो में से तो दूसरे वेपर के लिए बच्चे कहा बताऊंगा कि कैसे बनेगी यह नॉर्मलाइजेशन में आपके दो या पाच नंबर तक बढ़ सकते हैं बस उससे जादा नहीं बढ़ सकते हैं कोई आपको बताएगी 20 बढ़ जाएंगे 30 बढ़ जाएंगे तो इसा नहीं है नॉर्मलाइजेशन पर आपकी एक्कूरेसी का फरक पड़ता है अगर आपकी एक्कूरेसी अच्छी है अगर आपने 80 कोश्चन अटेम्ट किये और आपके उसके अंदर से 75 कोश्चन जो हैं वो करेक्ट है तब आपकी नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़न किसी के नहीं होती है सबकी जो एक्कूरेसी रहती है वो 70% से 75% के बीच में रहती है लेकिना जो पांच परसेंट लोग होते हैं पांच परसेंट जो लोग होते हैं उनके एक्कूरेसी होती है 90 परसेंट या फिर पिचान परसेंट या फिर पिचान परसेंट या फिर पिच तो मैं आपको यह सब फैक्ट्स मज्द नजर रखते हुए कट बताता हूं यह हमारी क्याटेग्रिया यू आर ओबीजी एस्सी और एस्टी चर्णल यह चार क्याटेग्री के बारे में बात करते हैं लगारे मार्ठ कितना रहेगा सो में से अकर मार्क की बात करूं तो परसेंटेटेग्र की बात करूं तो मेरा जो कहता है और यह आप भी सोतında कि Gemma के parts 65 से प॥िछ शत्र रंबर तक जा सकती इसमें आप प्लस माइनस फाइफ कर सकते हैं यानि कि अगर देखा जाए तो यह सतर से असी तक जा सकती है चर्णली किसी किसी राज्य में जैसे जो हाई जोन राज्य है दिल्ली हुआ इनमें ज्यादा भी जा सकती है लेकिन एक्चुली जो नॉर्मली रहेगे एक एवरिजन जो रहेगा वो सतर से एसी के बीच में रहेगा और जो ओबीसी की है वो लगबग लगबग आप देख सकते हैं कि 65 से 65 तक ओबीसी वाले जिनके इतने के बीच में बन रहे हैं इसके अंदर आप नॉर्मलाइजेशन जोड़ सकते हैं प्लस माइनस भी कर सकते हैं यह मैं आपको ज्यादा ज्यादा लेकर बता रहा हूं इससे ज्यादा नहीं जाएगे एस्टी के अगर हम बात करें तो अगर किसी के साथ से 65 के बीच में नमबर बन रहे हैं तो सेफ है अब आप देख लीजिए आपके मार्क्स कितने मन रहे हैं और आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शियर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें